रुके हुए रिजल्ट को लेकर भी अपडेट देना चाहेंगे, क्योंकि हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग के भंग होने के बाद रिजल्ट रुक गया है, अभी तक घोषित नहीं हुआ है। लगातार बेरोजगार युवा इस इंतजार में बने हुए हैं कि आखिरकार कब उनकी भर्तियों का रिजल्ट घोषित हो पाएगा। तो देखिए, नौ के करीब ऐसे पोस्ट कोड हैं जो कि लोक सेवा आयोग के पास जिनका रिकॉर्ड पहुँच चुका है और अब इनका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। लेकिन वही पोस्ट कोड्स को लेकर अभी रिजल्ट घोषित होने वाला है जिनमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुकी थी। जिनमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुई है उन्हें लेकर थोड़ा सा इंतजार करना होगा, क्योंकि लोक सेवा आयोग के दायरे में ये प्रक्रिया नहीं आती है। तो ऐसे में जहां ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है उनका तो आसानी से रिजल्ट घोषित किया जा सकता है, लेकिन जहां अभी तक ये प्रोसेस पेंडिंग रह रहा है उसमें अब सीएम सुक्खू की ओर से ही बड़ा फैसला लिया जाएगा। अभी फिलहाल वो दिल्ली हैं, जब वापस आएंगे उसके बाद ही स्पष्ट हो पाएगा कि ऐसे पोस्ट कोड जिसमें अभी तक महज एक या दो प्रोसेस पूरे हुए थे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जैसे प्रोसेसेस पूरे नहीं हो पाए हैं और आधी ही प्रक्रिया अभी तक हो पाई थी, तो उनका क्या करना है, कब तक रिजल्ट घोषित होगा और फिलहाल कौन सी भर्ती एजेंसी को ये सौंपे जाएंगे, ये बड़ा सवाल।
करें तो दुर्गम इलाकों में अब शिक्षक जो है रखे जाएंगे। खाली पदों को भरने जो है सरकार जो है जा रही है और शिक्षा विभाग में जो है खाली पदों को भरा जाएगा। इस पर शिक्षा मंत्री ने कहा है कि 6000 पदों को भरने की स्वीकृति जो है मिली है। और हमेशा ही दुर्गम इलाकों की बात करें तो दुर्गम इलाकों में शिक्षकों की कमी जो है देखने को मिलती है और भर्ती प्रक्रिया पूरी होने पर शिक्षकों की कमी जो है यहां पर दूर होगी। और इसी के साथ साथ आपको बता दें कि शिक्षा विभाग में 2500 पद जो है भरे जाएंगे। बैच वाइज और प्रमोशन से भरने के यहां पर जो है ये निर्देश दिए गए हैं। इसमें अध्यापकों की विभिन्न श्रेणी के पद होने वाले हैं। तो 2500 पद जो है शिक्षा विभाग में बैच वाइज और प्रमोशन के आधार पर यहां पर भरे जाएंगे। और काफी समय से बैच वाइज भर्तियां नहीं हो सकी है और प्रिंसिपल प्रमोशन के आदेश पिछले कल जो है जारी हुए और अभी प्रमोशन से कुछ और पदों को यहां पर भरना है और सभी स्कूलों में सही व्यवस्था से काम चले, इस पर जो है फोकस किया जा रहा है।
कर्मचारियों से जुड़ी करना चाहेंगे, क्योंकि देखिए फिलहाल इस महीने भी इनका NPS शेयर कट गया था, जिसके बाद बड़ा आंदोलन इन्होंने किया। फिर बिजली बोर्ड प्रबंधन ने इन्हें आश्वासन ये दिया कि दो दिन के भीतर इनके लिए ओपीएस को लेकर अधिसूचना जारी कर देंगे। सताईस मई कब की बीत चुकी है, अभी तक अधिसूचना जारी नहीं हुई। हालांकि कारण ये बताया जा रहा है कि जो ऊर्जा सचिव हैं उनकी गैर हाजिरी के चलते ये अधिसूचना जारी नहीं हो पा रही है। लेकिन अब बिजली बोर्ड के कर्मचारियों को ये डर सता रहा है कि, कि कहीं ऐसा ना हो मई महीने का भी इनका NPS शेयर यहाँ कट जाए। हालांकि इस पर प्रबंधन की ओर से ये दलील दी जा रही है कि अगर ये NPS शेयर कटता भी है तो इसे आगे जमा नहीं करवाया जाएगा, जीपीएफ की ओर फिलहाल इसे मोड़ा जा सकता है। हालांकि इस तरह का रास्ता निकालने की यहाँ पर बात हो रही है और अगर अधिसूचना जारी नहीं होती है तो उसी कंडीशन में हालांकि ये होने वाला है। तो इसीलिए बिजली बोर्ड कर्मचारियों की ओर से ये दबाव बनाया जा रहा है प्रबंधन पर भी, सरकार पर भी, कि जल्दी ही इनके लिए भी ओपीएस बहाल की जाए, इसे लेकर अधिसूचना जारी होनी चाहिए। देखिए, एक सप्ताह के भीतर दो बार यहाँ सीएम सुक्खू की ओर से यह ऐलान कर दिया गया है कि सभी बोर्ड और कॉरपोरेशन के लिए भी ओपीएस बहाल होकर रहेगी, लेकिन ये कैसे संभव है जब यहाँ अधिसूचना ही जारी नहीं हो पा रही है? ये बड़ा सवाल है। अगली बात करना चाहेंगे टीजीटी प्रमोशन लिस्ट को लेकर। हाल ही में देखिए 401 शिक्षकों को लेकर प्रमोशन लिस्ट यहाँ जारी की गई थी और ये जो प्रमोशन लिस्ट जारी हुई थी इसमें टीजीटी से ये प्रवक्ता के तौर पर प्रमोट होने वाले थे, लेकिन फिलहाल कोर्ट में ये मामला अभी जा चुका है, यानी कि कोर्ट केस के दायरे में एक तरह से आ चुका है। और फिलहाल इससे लेकर अपडेट हम ये देना चाहेंगे कि 18 मई को जो कुछ एक प्रमोशन ऑर्डर्स शिक्षा विभाग की ओर से जारी हुए थे, उसमें एक नई नई शर्त भी लगाई गई थी। नई शर्त के अनुसार स्पष्ट ये कर दिया गया है कि जो प्रमोशन हेमराज बनाम हिमाचल सरकार केस है, इसमें जो भी फैसला आएगा ये प्रमोशन लिस्ट भी उससे प्रभावित होने वाली है। यानी कि इस केस में जो भी नतीजा सुनाया जाएगा कोर्ट की ओर से, उसके बाद हो सकता है कि बिल्कुल उसी फैसले को इस प्रमोशन लिस्ट में भी लागू करना पड़े और उसके बाद थोड़ा सा फेरबदल होने की संभावना भी है। इस प्रमोशन लिस्ट में इस तरह की आशंका बनी हुई है। यही नई शर्त क्योंकि अभी फिलहाल ऐड की गई है शिक्षा निदेशालय की ओर से, तो इसे लेकर फिजिकली और मेंटली अब शिक्षकों को यहाँ पर तैयार रहना होगा।